इसराइल गाज़ा वोर के बीच इरान को बड़ा जटका लगा है माना जा रहा है कि अपने टॉप कमांडर की मौत के बाद इरान आक्रमर्ट सेंड कारवाई कर सकता है इससे मद्यपूर में हालात और जादर बिगड़ने के असार है इस इलाके में इसराइल हमास युद्यकार्ट पहले से ही तनाव है हाल ही में इरान के सर्वच धर्मगुरू अयातुल्ला अलीख हमेनेई ने इसराइल के खिलाव जम कर जहरुगला था इसराइल के इस हमले के बाद माना जा रहा है कि इरान समर्तित संगठन, हिजबुल्ला या हूती विद्रोई इसराइल से बदला लेनी कोशिस कर सकते हैं वैसे ही इरान को सपोर्ट करने वाले ये संगठन लगातार उन समुद्री जहाजों को निशाना बना रहे हैं जिनका कनेक्शन किसी भी तरह से इसराइल के साथ जोड़ा है दूसरी तरफ इसराइल और गाजा के बीच धाई मैने से चले आ रहे युद्ध में इसराइल ने हमले तेज कर दिये हैं इसराइली सेना ने बीती रात मगाजी रेफ्यूजी केमपर हमला किया जिसमें 106 लोगों की मौत हो गई इस कारवाई को लेकर इसराइल के प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतन्याहू ने साफ कर दिया कि उनका देश हमास से खिलाब जारी जंग में किसी दूसरे देश के दवाब में नहीं आएगा इन सब के बिच इसराइली सेना को एक सुरंग में बंधक बनाये पाँच लोगों के शव मिले हैं इन लोगों को हमास आतंकी उन्हें 7 अक्टूबर को बंधक बनाया था इसराइली सेना का कहना है कि उनका मकसद हमास के साथ उनके टनन नेटवर को तबाह करना है हमास के खिलाब पिछले ढ़ाई मैने से चले आ रहे है युद्ध को लेकर इसराइली पिम बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा अमेरिकी रास्पती जो बाइडेन से मेरी बात हुई है मैंने उने बता दिया है कि इसराइल इस बार अपने टार्गेट को हासिल किये बिना जंग बंद नहीं करेगा जिन लोगों को अमेरिका और इसराइल के बीच बातचीत पर कयास लगाने हैं उन्हें रोका नहीं जा सकता अमेरिका ने हमसे अब तक सीज फायर के लिए नहीं कहा है कम से कम अब तो इस तरह के कयास नहीं लगाया जाने चाहिए हमारे बारा सो नागेक मारे गए हैं बच्चों और महिलाओं को दरिंदगी का निशाना बनाया गया अब गाजा में जंग तब तक नहीं रुकेगी जब तक हम अपने सभी टार्गेट हासिल नहीं कर लेते सबसे पहले बंदगों को छोडाएंगे और इसके बाद हमास का पूरा खात्मा किया जाएगा मैंने प्रेसिडेंट बाइडेन से कहा है कि जब तक पूरी जीत हासिल नहीं होगी इसराइल रुकने वाला नहीं है अमेरिका को इस बारे में हर चीज बताई जा चुकी है कोई दूसरा देश हमें आदेश दहीं दे सकता और नहीं हम पर दवाव डाल सकता है इस वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए बने रही है न्यूज एटिर हिंदी ओरिजन्स के साथ